रोजाना रासी फल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें नमस्कार दोस्तों जै मातादी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस योटूब चैनल में या समय जिनका भी बड़े है या फिर मैरे जन्वर्सरी है उन्हें हमारी और से धेर सारी सुब काम नाएं आप दिन दोगुनी राच चोगुनी तरकी करें दोस्तों आए यहां जानती है कीन रासी के जातकों को लाब होगा और किने मिलेगी खुश खबरी आज माता लक्षिमी जे की किरवा कीन रासी जातकों पर होगी और कैसा रहेगा आज का दिन आए यहां जानती है शुक्रवार 4 जून 2021 को आपका दैनिक रासी फल कैसा रहेगा किन्हें मिलेगी सफलता और कौन से जातक रहेंगे दिक्कत में आईए यहां जानती हैं और आज आपकी ग्रहों की स्थति कैसी रहेंगी क्या-क्या योग बनेंगे और इन सभी का असर आपके राशी पर क्या होगी हम पूरी विस्तार से जानेंगे इस विडियो में आप इस विडियो को मिस बिलकुल भी ना करें और सुरू से अंत तक जरूर देखें जिन्हें विडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गए हैं आप जरूर देखिएगा आपको काफी अच्छा लगेगा तो चलिए विडियो सुरू करने से पहले जान लेते हैं आज के पंचांगी के वारे में चार जुन दो होजारे किस दिन आज सुक्रवार का है और जेश्ट मास के कृष्ण पक्ष की दसमी तिथी बन रही है ठीक या सुबह के चार बज कर साथ मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांथ कृष्ण पक्ष की एकादसी तिथी प्रारम हो जाएगी नक्षद्र की बाद करें तो उत्तर भादर पदा नक्षद्र बन रही है जो कि या ठीक रात्री के आठ बस कर 47 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांथ रेवती नामक नक्षद्र प्रारम हो जाएगी योग की बात करें तो आई सुमान नामक योग बन रही है जो कि यह ठीक रात्री के दो बसकर 49 मिनट तक चलता रहेगा और इसके उपरांत सुभागी नामक योग प्रारम हो जाएगी सुरी रासी रहेगा ब्रिसव रासी और चंदर रासी चंदरमामीन रासी पर संचार करेगा अर्थाथ आज दिन का सुभ समय यानि राहु काल की बात करें तो यहाँ सुभागे 11 बसकर 58 मिनट से लेकर ठीक दो पहर 12 बसकर 51 मिनट तक चलता रहेगा अब बात करते हैं और सुभ समय की तो यहाँ सुभ है कि 10 बसकर 45 मिनट से लेकर ठीक दो पहर 12 बसकर 25 मिनट तक चलता रहेगा याद रखिएगा दोस्तों राहु काल के समय किसी भी तरह के महतपूर्ण और सुभ कारी को आप बिलकूर भी ना करें अन्य था आपके कारी में वीगन बाधाएं आश्रता है चलिए जानते हैं अब आपके दैनिक रासी फल जी हाँ हम आपके दैनिक रासी फल की बात कर रहे हैं करक रासी के जातकों को आज बताना चाहेंगे आज आपका सुभ रंग जो है वहाँ आज आपके लिए सफिद रहेगा और आज आपका लखी नमबर यानि कि भाग्य साली अंक जो है वहाँ आज आपके लिए चार रहीगा ग्रहों की इस्तिती कुछ इस परकार बन रही है सितारे आज आज आपके कह रहे हैं कि आज आज आपको कामयावी मिलेगी यह समय कर्श की रकम वापस मिलेगी कामकाजी लोगों को दफ्तर के काम से दूसरे सहर जाना पड़ शकता है जी हाँ लेकिन उसके लिए थोड़ा सतर्क रहें और शम्हल कर रहें यह आपके लिए अतियावसक है हम आपको उता दें और परिचित लोगों से नुक्सान होने की आसंका है और शत्रूओं के साथ सावधान रहें यह आपके लिए अतियावसक है आपको दादें आज आप अपने परिवार के लोगों के साथ रिष्तिदारों के घर जा सकती है और किसी जरुवत मंद व्यक्ति की मदद कर सकती है जी हाँ आपको घर दादें यह समें आपको अपने जीवनशाथी से सहायता मिलेगी और धनसं मंदित कार क्या पूरे हुँए आपको घुदादें कारोबर की शस्तिवी ठीक रहेंगी और किसी भी its का हिस्सा नहोगा हिस्साद नहीं अपको भीज़ज기에 यह समय नई सुप सुचना मिलेगी और बुजुर्गों का आश्रवाद मिलेगा किसी मित्र की पार्टी में सामिल हो सकती है और यह समय परिवार के सदस्यों के साथ समय विता पाएंगे और बोल चाल के दौरान सावधान रहे आज आपका दिन मौज मस्ती में भारा रहेगा आपको बता दें यह समय समाचिक मेल जोल से आपको खुसी और शुकुन मिलेगा और कामकाज में अच्छे नतीजे हासिल होंगे और नौकरी छेत्र का माहौल आपकी पक्षि में रहने वाला है प्रेम परशंग में है वह अपने प्रिये के साथ रुमेंस भरा पल वैतित कर आपको बता दें परिये आपकी भावनों को समझेगा और बहुत जल्द ही आपका प्रेम विवा हो सकता है दोस्तों अगर आप इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें अगर आप माता लक्षमी जी का सच्चे भग दें तो कमेंट बॉक्स में सच